कितनी सारी बातें होती है ना जिनका शायद हम जिक्र भी ना कर पाते, क्योंकि आज के टाइम में किसी के पास समय ही कहां। लेकिन आप फिक्र ना करें, क्योंकि हम लेकर आते हैं आपका ऑल टाइम फेवरेट शो आओ बातें करें। बातें वो जो है आपके दिल के और हमारे दिल के बेहद करीब। तो ऐसी ही ढेर सारी बातें करने के लिए जुड़िए हमारे साथ लाइव प्रोग्राम में। तो देखना ना भूलें सोमवार से शुक्रवार सुबह साढ़े ग्यारह बजे सिर्फ Haryana Beats पर। नमस्कार, सत श्री अकाल, राम जी। मैं हूं आपका अपना कुमार और स्वागत है आपका आपके मनपसंद लाइव चैट शो आओ बातें करें में। बातें वो जो होती हैं आपके दिल के और हमारे दिल के बेहद करीब, वो बातें जो अक्सर हम सोचते तो हैं लेकिन वो बातें हम किसी के साथ शेयर नहीं कर पाते। तो इस प्रोग्राम के माध्यम से हम कोशिश करते हैं वो सारी बातें आप हमारे साथ शेयर करें। उसके अलावा डेली हम एक ऐसा टॉपिक जरूर लेते हैं जो कहीं ना कहीं आपके जीवन से जुड़ा हो या फिर आजकल चर्चाओं का विषय बना हुआ हो। तो आज जिस टॉपिक पर हम बात करने वाले हैं, आज हम थोड़ा सा हटकर बात करने वाले हैं। सबसे पहले तो आपको पता है कि जिस प्रकार से देश की कोकिला भारत रत्न लता मंगेशकर को कल हमने खो दिया, तो आज का जो हमारा प्रोग्राम होगा उन्हीं को समर्पित होगा। लता मंगेशकर जी केवल सिर्फ जब पाँच साल की थी तो एक ऐसी घटना घटी जिससे आप कह सकते हैं कि उनके जीवन में का एक जो संगीत की जो शुरुआत है उसका जो बीज है वो उस उम्र में पैदा हो गया था। पाँच साल की उम्र में क्या हो रहा था कि उस दिन उनके पिता जो कि खुद दीनानाथ जी खुद एक बहुत ही संगीत के जाने माने पंडित थे, जानकार थे, संगीत सिखाया करते थे, तो उनके पास एक शिष्य आया करते थे। तो उनको वो कुछ राग वो सिखा रहे थे लेकिन वो कुछ गलती कर रहे थे। तो उन्होंने कहा कि तुम इसका रियाज करो, मैं अभी कुछ देर में आता हूँ। उसके बाद वो चले गए। तो वहीं पर जो कोने में खड़ी जो कि लता उस वक्त देख रही थी, उस वक्त केवल उनकी उम्र केवल पाँच साल की थी। तो उनके पिता के जाते ही वो तुरंत उस लड़के के पास पहुंची और उनको उस राग को बताया कि आप इस प्रकार से गाए। तो उस चीज़ को उनके पिता ने नोटिस किया और उनको देख लिया। तो उन्होंने बड़े ही वो आश्चर्य रहे कि एक पाँच साल की बच्ची को इतना ज्ञान कैसे कैसे उनको पता चला। तो वहीं से उन्होंने फैसला कर लिया कि वो लता को अब संगीत के क्षेत्र में ही उतारेंगे। उसके बाद उन्होंने दिल्ली से उनकी माँ को बताया कि अब दिल्ली से जो लता है उसकी जो शिक्षा है संगीत की वो सुबह कल से ही स्टार्ट हो जाएगी। तो सुबह सुबह लता जी को छः बजे उठाया जाता और उनका जो संगीत का जो रियाज है वो उनको डेली करवाया जाने लगा। धीरे धीरे वो संगीत के क्षेत्र को बड़ी ही बारीकी से वो सीखने लगी, साथ ही साथ फिल्मों के गानों को भी वो गुनगुनाने लगी। इस प्रकार से उनकी शिक्षा वो घर से ही शुरू हो गई। और धीरे धीरे जो उनके पिता थे उनकी एक मंडली वो चलाया करते थे और वो उनका जो गान वगैरह वो थे वो घूम घूम कर वो गाया करते थे। तो उस नाटक मंडली में उन्होंने लता जी को भी शामिल कर लिया और अब लता जी भी अपने पिता के साथ घूम घूम कर कार्यक्रमों में, प्रोग्राम्स में वो गाना गाने लगी और साथ ही साथ अभिनय भी करने लगी। लेकिन एक बार उनके पिता ने नोटिस किया कि लता जब अकेली स्टेज पर गाती है तो बहुत कमाल का गाती है, बहुत अच्छा गाती है, लेकिन जब वो अपने पिता के साथ गाती है या किसी या फिर किसी और के साथ गाती है तो थोड़ा सा वो हिचकिचाती है।
तो उन इस बारे में उन्होंने लता जी से पूछा कि आप ऐसा क्या होता है कि आप जो दूसरों के साथ थोड़ा सा हिचकिचाते हो, मेरे साथ हिचकिचाते हो, लेकिन अकेले गाते हो जो बहुत अच्छा गाते हो। तो लता जी ने कहा कि मेरे मन में आता है कि आप इतने बड़े हो, आप मेरे गुरु हो, आपको इतना कुछ पता है, मुझे कम पता है, ऐसा ही मैं दूसरों के साथ भी फील करती हूँ, तो थोड़ा सा मुझे हिचकिचाहट होती है। तो उन्होंने लता को बड़े ही प्यार और बड़े आराम से समझाया कि बेटा आप हमेशा जब भी गाओ तो सोचो कि सिर्फ आप अब खुद में गा रहे हो, कभी भी दूसरों के साथ कंपेयर मत करो, कभी भी मत ये सोचो कि हाँ ये इतना बड़ा है या फिर ये मेरे पित, खुद मेरे पिता हैं और मैं इनके साथ में कैसे गा सकती हूँ। तो इस तरह से कभी भी मत सोचो, हमेशा पूरी तरह से फील करके अपने आप को अहमियत देके पूरे विश्वास के साथ अपना गीत गा। और इस प्रकार से लता ने धीरे धीरे अपना जो कॉन्फिडेंस है उनका वो हाई होता चला गया और वो गाने गाते गई। लेकिन वो कहते हैं ना कि भगवान की ये कहते हैं कि जब लाठी पड़ती है तो अब बड़ी ही वो इस तरह से होती है कि वो हर कुछ बिखेर देती है। तो इसी प्रकार से केवल जब लता तेरह साल की थी तब उनके पिता का देहांत हो गया, यानी कि सन 1942 में लता जी का देहांत, माफ़ कीजिएगा, उनके पिताजी का देहांत हो गया। और उसके बाद परिवार में सबसे बड़ी भी लता थी, क्योंकि आपको पता है कि उनकी जो दो बहनें और उनके एक भाई था वो भी छोटे थे, तो पूरे परिवार की जो जिम्मेवारी है वो लता जी के कंधे पर आ गई। हालांकि उनके पिता जब एक बारी जब लता को रेडियो पे गाने का मौका मिला था, तब जब उन्होंने अपनी बेटी को रेडियो पर गाते हुए सुना तो उनके पिता ने कहा था कि अब मेरी जो चिंता मैं मुक्त हो सकता हूं, अगर मैं कुछ हो भी जाता है तो परिवार को संभालने वाली लता है। वो कहते हैं ना कि शायद कई बार जो पहली बार पहले ही हमें कई चीज़ों का आभास हो जाता है, तो इसी प्रकार से लता के पिता को भी आभास हो गया था शायद उनके जाने का। तो इतनी कम उम्र में इतने नाजुक से कंधों पर लता जी के कंधों के ऊपर पूरे परिवार का भार आ, आ गया और तेरह साल की उम्र से ही उन्होंने परिवार की जिम्मेवारी उठानी शुरू कर दी थी। लता जी ज़्यादा लता जी पढ़ी लिखी भी नहीं थी और एक उनकी खुद बहन जो कि बताती हैं कि एक किस्सा बताती हैं कि जब लता जब स्कूल जाया करती थी तो हमें या तो हमारे भाई को या फिर हमें सबसे छोटी को मुझे लेकर वो जाया करती थी। तो इस वजह से टीचर ने उनको कह दिया कि आप स्कूल तो आओ लेकिन अपने भाई बहन को घर पे छोड़ कर आओ। तो इसी बात का बुरा मानते हुए लता जी ने अपनी मम्मी जी का कह दिया कि मैं आज के बाद स्कूल नहीं जाऊंगी। तो इस प्रकार से जो आपके कह उनकी ज़्यादा जो पढ़ाई लिखाई है वो भी छूट गई थी। और धीरे धीरे फिर जिस प्रकार से तेरह साल की उम्र में उनके ऊपर जिम्मेवारी आ गई तो उन्होंने अपनी मम्मी से बात किया कि मम्मी जी मैं क्या मैं जॉब कर लूँ, नौकरी कर लूँ, या फिर मैं ऐसा कर सकती हूँ कि मैं अब फिल्मों में गाना शुरू कर सकती हूँ, वहाँ से मैं थोड़ा बहुत अभिनय करके थोड़े बहुत गाने गा के वहाँ से मैं परिवार का गुजारा भी हो जाएगा, मैं वहाँ पर मैं काम करना चाहती हूँ। तो उस वक्त उनकी माता ने कहा था तो वो तो ठीक है, लेकिन तुम तुम्हारा तो कोई जानकार नहीं है, तुम वहाँ पर कैसे जाओगे, कैसे गाओगे। तब मास्टर नायक जी ने कहा कि वो पिता की मेरे अच्छे दोस्त भी हैं, तो उनकी मदद से मैं इस प्रकार से शुरुआत करूंगी। तो इस प्रकार से उन्होंने उनके पास वो गई और उनके जिस प्रकार से फिर उन्होंने धीरे धीरे अभिनय करना स्टार्ट किया। और उनका जो पहला गाना था वो मराठी मूवी में उन्नीस सौ तैंतालीस में उन्होंने पहली बार गाना गाया और अभिनय भी करना शुरुआत किया। शुरुआत में कुछ सात आठ फिल्मों में उन्होंने मराठी फिल्मों में ही काम किया और वो अभिनय भी उस वक्त वो किया करती थी, कभी बहन के रोल में, कभी साइड जो रोल होते हैं, कभी बेटी का रोल, इस प्रकार से वो किया करती थी और साथ ही साथ वो अपना जो एक आधा जो सॉन्ग वो भी गाया करती थी। लेकिन धीरे धीरे उनको भी रियलाइज हुआ कि जिस प्रकार से उनकी जो लोकप्रियता है उसके लिए उनको कम से कम हिंदी गाने गाना और सीखना खासकर वो बहुत ज़रूरी है। तो जो आ, उनके जो उस्ताद थे, मास्टर थे, लता जी को एक वो एक बारी वो ट्रेन से वो सफ़र कर रहे थे, तो उसी ट्रेन से जो दिलीप साहब थे वो भी उस ट्रेन से सफ़र कर रहे थे और जो उनके जो यानी कि गुलाम हैदर उनके उस्ताद थे, तो गुलाम हैदर साहब जब दिलीप साहब के पास गए तो उन्होंने कहा कि चलिए आपको मैं मिलवाता हूँ, ये लता जी हैं और ये भी बहुत अच्छा गाना गाती हैं। तो उन्हें एक बात जो बड़ी lata Mangeshkar जी को चुभी कि उन्होंने कहा कि जो लता मंगेशकर की आवाज़ से थोड़ा सा दाल बाटी की चीज़ें वो निकल कर अच्छे अच्छे लगकर आ रही हैं, क्योंकि आपको उनको पता था कि जो मराठी लोग होते वो जो हिंदी गाने हैं खासकर क्योंकि हिंदी में भी उस वक्त उर्दू भाषा का बहुत ज़्यादा मिश्रण हुआ करता था, तो वो हिंदी गाने नहीं गा पाएगी। तो इस प्रकार से वो बात लता जी को बड़ी चुभी कि आ, कैसे मेरे ऊपर कटाक्ष किया जा रहा है कि मैं हिंदी गाने नहीं गा सकती, मैं उसमें मुझे मैं उर्दू जो है वो नहीं सीख सकती। तो उसके बाद फिर उन्होंने एक मौलवी से उर्दू भाषा सीखनी शुरू कर दी थी और धीरे धीरे फिर वो हिंदी गाने भी गाने लग गई। लेकिन कहते कि जो मुसीबतें हैं वो इतनी आसानी से लता का पीछा नहीं छोड़ने वाली थी, क्योंकि शुरुआत में जब लता जी को काफ़ी जब वो म्यूजिक डायरेक्टर से मिले, काफ़ी प्रोड्यूसर से मिले, तो लता को वो लेने में हिचकिचा रहे थे, उनके गाने गवाने से वो हिचकिचा रहे थे। उसकी वजह यह थी कि उस दौर में जो आवाज़ जो पसंद की जाती थी जो फीमेल जो सिंगर्स की, वो थोड़ी सी भारी और मोटी आवाज़ हुआ करती थी, लेकिन लता जी की आवाज़ थी वो बहुत ही पतली और बारीक पतली आवाज़ थी। तो इस वजह से लता जी को काफ़ी जगह रिजेक्ट किया गया और काफ़ी वो मायूस भी हुई। लेकिन वो जब फिर गुलाम हैदर साहब ने उनको समझाया कि आप चिंता मत करो बेटा, आने वाले टाइम में तुम देखना ये जितने भी डायरेक्टर प्रोड्यूसर हैं सब तुम्हारे आगे पीछे घूमेंगे, बस तुम अपना जो रियाज है, अपनी मेहनत है, अपनी कोशिश है वो निरंतर करती रहो। तो इस प्रकार से वो निरंतर अपना जो प्रयास है वह कोशिश करती रही और जो पहला काफ़ी फिर उसके बाद उन्होंने धीरे धीरे कुछ चुन, गिने चुने उन्होंने गाने गाए, लेकिन वो भी इतने हिट नहीं हुए। और फाइनली उन्नीस सौ उनचास में जब महल मूवी जब आई और उसमें जो मधुबाला के लिए उन्होंने गाना गाया और बहुत ही बड़ा सुपरहिट और ब्लॉकबस्टर वो सॉन्ग हुआ। उसके बाद फिर धीरे धीरे कहते कि उसके बाद तो लता जी ने कभी पीछे मुड़ के नहीं देखा और वो पूरे देश में लोकप्रियता की जो सीढ़ी है वो चढ़ती चली गई। और उसके साथ ही उनकी जो पूरी इंडस्ट्री में जो सबसे जो पहली जो हम मित्र कहेंगे कि बड़ी स्टार जो मित्र बनी वो थी नूरजहां, जो कि बाद में पाकिस्तान शिफ्ट हो गई थी।
तो उन्नीस सौ सैंतालीस से पहले नूरजहां का पूरा डंका जो पूरे देश में बजता था, वो खुद भी बहुत ही अच्छी वो सिंगर हुआ करती थी और साथ ही साथ वो अभिनेत्री भी हुआ करती थी। तब जब मास्टर जी ने उन नूरजहां से जब मिलवाया तो उन्होंने कहा कि ये लता जी है, ये भी गाना गाने गाती है, ये भी आपकी तरह बहुत अच्छी सिंगर है। उसके बाद फिर वो जब भी सेट पर आती तो अक्सर वो उनसे उन, उनके जब शूट पर आती थी तो अक्सर वो नूरजहां के साथ बैठकर घंटों वो दोनों बातें किया करते थे और एक बहुत अच्छी वो सहेली वो नूरजहां की वो बन गई थी। और बताना चाहेंगे जब देश आज़ाद हो गया था और उसके बाद फिर नूरजहां जब पाकिस्तान चली गई थी तो क्या हुआ कि उन्नीस सौ तिरपन की ये बात है, जब अमृतसर में शूटिंग के दौरान वहाँ पर खुद लता मंगेशकर भी वहाँ पर गई हुई थी, तो उनके मन में इच्छा जागी कि वो अब इतने नज़दीक आई है, क्योंकि आपको पता ही है कि जो अमृतसर से जो जो दूरी है लाहौर की वो दो सौ से ढाई सौ किलोमीटर दूर है, तो कहा कि दो घंटे का रास्ता है, तो मैं इतने नज़दीक आकर भी मैं नूरजहां से ना मिली तो फिर क्या फ़ायदा हुआ आने का। तो उन्होंने अपनी इच्छा जाहिर करी और उसके बाद फिर कोशिश की कि किस प्रकार से बात हो सकती है। तो उस वक्त फिर टेलीफोन पर दोनों की बात करवाई गई और एक घंटे तक दोनों एक दूसरे से बातें करती रही, एक दूसरे आपस में गाने वो सुनाती रही। तो लेकिन उन्होंने कहा कि अब बातें होगी तो वो मिलना भी चाहते हैं। उसके बाद उन्होंने अपने जो डायरेक्टर प्रोड्यूसर हैं उनको बताया कि वो नूरजहां से मिलना चाहती हैं। तो उन्होंने कहा कि ये तो पॉसिबल नहीं है, क्योंकि जो रिश्ते हैं वो भारत पाकिस्तान के वो भी इतने अच्छे नहीं थे और मिलना भी इतना पॉसिबल नहीं हो सकता। लेकिन किसी प्रकार से वहाँ के जो भारत के तरफ से भी और वहाँ के भी जो सैन्य अधिकारी थे उनसे बात की गई और दोनों को फाइनली अगले दिन उनको मिलने के लिए उनको कहा गया। और एक जो कहते हैं कि नो मैन एरिया होता है, खासकर बॉर्डर पर जो एरिया होता है उससे वहाँ पर एक जो भारत पाकिस्तान के बॉर्डर के बीच में जो होता है कि जो उसे नो मैन एरिया उसको कहा जाता है, तो वहाँ पर दोनों को मिलवाने का फैसला किया गया और नूरजहां अपने पति के साथ वहाँ पर पहुंची और लता भी इधर से वहाँ पर पहुंची। और कहते हैं कि दोनों ने जब दूर से एक दूसरे को देखा तो भागकर वो गले लगी, जैसे सगी बहनें बहुत लंबे टाइम बाद मिल रही हो, तो दोनों एक दूसरे से गले मिलकर बहुत देर तक रोते रहे रोते रहे। और वहाँ ये कहते हैं कि वहां पर सैकड़ों लोग वहां पर खड़े थे जो देखकर उन दोनों का ये जो नजारा नजारा जो देखकर सबकी आंखों में आंसू आ गए। यहाँ तक कि जो वहां पर बॉर्डर की जो सुरक्षा में जो सैनिक खड़े थे भारत और पाकिस्तान के, उनकी आंखों में भी आंसू आ गए थे। तो ये बड़ा ही अद्भुत ये नज़ारा था। और लता मंगेशकर के कहा जाता है कि वो जो के एल सहगल साहब हैं, बहुत ही लेजेंड जो एक्टर रहे हैं उन्नीस सौ चालीस के दशक, उन्नीस सौ चालीस के दौर में, उनकी वो बहुत बड़ी वो फैन हुआ करती थी। बचपन में जब उनके वो एक बारी उनके पिता जब लता जी को उनकी मूवी जब दिखाने ले गए थे तो आते ही उन्होंने मम्मी से कहा कि मम्मी मैं तो सहगल साहब से शादी करूंगी। तो उनके पिता ने कहा कि बेटा वो, वो तो जब आप बड़ी होगी वो तो बूढ़े हो जाएंगे, तो कहा नहीं मैं तभी उनसे शादी करूंगी। तो आप समझ सकते हैं कि वो सहगल साहब की कितनी बड़ी फैन थी। जब उन्नीस सौ सैंतालीस में अठारह जनवरी उन्नीस सौ सैंतालीस में जब सहगल साहब का जब देहांत हो गया था, तो उस वक्त की बात है कि क्या हुआ था कि लता मंगेशकर ने धीरे थोड़ा थोड़ा पैसा इकट्ठा करके एक रेडियो खरीदा था। और जब रेडियो पर आप समझ सकते हैं कि कितना बड़ा कोइंसिडेंस हो सकता है कि जब उन्होंने रेडियो ऑन किया तो all India all India radio पर जो पहली जो खबर आई वो यही आई कि सहगल साहब का देहांत हो गया है। और उससे सुनकर वो बिल्कुल अचंभित हो गई, बिल्कुल एकदम से मायूस हो गई और उन्होंने फैसला कर लिया कि जो रेडियो वो उस वक्त का काफ़ी महंगा वो रेडियो लेकर आई थी और काफ़ी पैसे इकट्ठे करके लेकर आई थी, उन्होंने कहा कि मैं आज के बाद ये रेडियो कभी नहीं सुनूंगी और न ही मैं अपने घर में रखूंगी। तो उन्होंने उस रेडियो को भी अगले दिन ही उसको बेच दिया। तो आप समझ सकते हैं कि वो सहगल साहब की कितनी बड़ी वो फैन रहा करती थी। और एक आखिरी किस्सा मैं जरूर बताना चाहूंगा पंडित नेहरू के साथ उनका। सर आपको पता है कि उन्नीस सौ में भारत पाकिस्तान की जब लड़ाई हुई थी और पाकिस्तान से, माफ कीजिएगा, भारत और चाइना की जब लड़ाई हुई थी उन्नीस सौ बासठ में, तो चाइना से आपको पता है कि भारत उस लड़ाई में हार हो गई थी और एक देश में थोड़ा सा मायूसी का चीजें थी, मायूसी का जो नज़ारा था वो हर जगह फैल गया था। तो क्या हुआ कि उन्नीस सौ तिरसठ में एक कार्यक्रम के दौरान लता मंगेशकर एक गाना गाना गा रही थी, पंडित नेहरू जी सामने बैठे हुए थे, तो नेहरू जी के सामने वो गाना गा रही थी कि मेरे वतन के लोगों जरा आंख में भर लो पानी और जो शहीद हुए हैं जरा याद करो उनकी कुर्बानी। तो ये गीत उन्होंने पहली बार पंडित नेहरू जी के सामने वहां पर गाया था। और नेहरू जी की खास बात यह थी कि वो कभी भी किसी भी प्रकार के जो कार्यक्रम होते थे, यानी कि कभी भी पब्लिकली वो रोना, कभी उनकी आंखों में कभी आंसू नहीं आते थे। और दूसरी ये बात है वो दूसरों को रोना भी पसंद नहीं करते थे। लेकिन ये पहली बार हुआ था कि खुद पंडित जवाहरलाल नेहरू ने जब ये गाना सुना तो उनकी आंखों से आंसू छलक आए और स्टेज के पीछे जाकर खुद उन्होंने उनकी जो शाबाशी दी, उनकी पीठ थपथपाई। तो आप समझ सकते हैं कि पंडित नेहरू भी उनसे काफी प्रभावित हुए और उनके इस योगदान को देखते हुए भारत भारत का जो सबसे सर्वोच्च जो पद है, इनाम है, यानी कि भारत रत्न से उनको सम्मानित किया गया सन 2001 में। और कल जो लता मंगेशकर पूरी दुनिया में, खासकर चाहे हमारा देश है, हमारे पड़ोसी देश है, हर जगह पूरी दुनिया में लता मंगेशकर की बात हो रही है। तो ऐसी शख्सियत, देश की कोकिला, भारत रत्न लता मंगेशकर को भी हमारी तरफ से सत सत नमन। आप हमेशा हमारे देश की, हिंदुस्तान की शान रहेंगी। हमें हमेशा ही इस चीज़ का प्राउड रहेगा कि ऐसी कोकिला, ऐसी जो कहते हैं कि सरस्वती को कभी किसी ने देखा नहीं, लेकिन देखा है तो सिर्फ लता मंगेशकर को। तो ऐसी महान गायिका हमारे देश में पैदा हुई, तो ये हमारे देश के लिए बड़े ही गर्व की बात है। राम राम।
कितनी सारी बातें होती है ना जिनका शायद हम जिक्र भी ना कर पाते, क्योंकि आज के टाइम में किसी के पास समय ही कहां। लेकिन आप फिक्र ना करें, क्योंकि हम लेकर आते हैं आपका ऑल टाइम फेवरेट शो आओ बातें करें। बातें वो जो है आपके दिल के और हमारे दिल के बेहद करीब। तो ऐसी ही ढेर सारी बातें करने के लिए जुड़िए हमारे साथ लाइव प्रोग्राम में।
तो देखना ना भूलें सोमवार से शुक्रवार सुबह साढ़े ग्यारह बजे सिर्फ Haryana Beats पर।